Hello friends and welcome back to my channel. So आज इस वीडियो में हम ड्रॉ करेंगे ये Anaar ki drawing और आप देख सकते हो ये काफ़ी सिंपल है। और सिंपल सबसे पहले आपको क्या करना है, जो ऑब्जर्व करना है वो है शेप। कोई भी चीज़ आप ड्रॉ करें तो उसे सबसे पहले ऑब्जर्व करें कि उसका शेप किस तरह का है। सो यहाँ पे जो शेप है वो आपको स्फेयर सबसे पहले ड्रॉ करना है। स्फेयर का शेप है यहाँ पे, तो स्फेयर को जब भी हम शेड करने के बाद स्फेयर क्रिएट कर सकते हैं, बट सबसे पहले हमें सर्कल ड्रॉ करना पड़ता है। सो यहाँ पे जो शेप था basic शेप वो था सर्कल। सो सर्कल को मैंने कुछ इस तरह से ड्रॉ किया और ड्रॉ करने के बाद आप बीच में वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल लाइन भी खींच सकते हो, जिससे आपको पता चलेगा कि उसका जो सेंटर पॉइंट है वो कहाँ है, और उसके अकॉर्डिंग आप रेफरेंस लेके फिर बाकी का जो ऊपर का उसका जो डिज़ाइन है या आप कह सकते हो जो भी आउटलाइन से वो ड्रॉ कर सकते हो। सो, अब मैं ऊपर की जो आउटलाइन है वो ड्रॉ कर रहा हूँ, जो ऊपर का शेप है। और सेम इसी तरह से आपको भी सबसे पहले लाइटली ड्रॉ करना है, बिल्कुल लाइट प्रेशर के साथ, और आउटलाइंस को सही तरीके से क्लियर कर लेना है, फिनिश कर देना है। और आपको चेक करना है कि कहीं आपकी मिस्टेक्स तो नहीं है, और जो भी हाइलाइट्स वाला एरिया है उसे आपको कुछ इस तरह से मार्क कर लेना है प्रॉपरली ऑब्जर्व करके। सो सर्कल के हाफ के ऊपर है जो भी हाइलाइट्स आपको नज़र आ रही होगी स्क्रीन पे, सो उसके अकॉर्डिंग मैंने हाइलाइट्स को मार्क कर लिया है। और जो हाफ के नीचे है वो है डार्क एरिया। सो हाफ से हमारा जो कोर शेडो है वो स्टार्ट हो जाता है, और उसके नीचे आप देख रहे हो कि बिल्कुल बेस पे बहुत ज़्यादा शेडो है, वो है कास्ट शेडो, जो कि हमारी ऑब्जेक्ट की जो शेडो बन रही है ऊपर से हमारी लाइट आ रही है इसलिए वो काफ़ी स्मॉल है। और नीचे कुछ आपको लाइट नज़र आ रही होगी, वो रिफ्लेक्टेड लाइट है जो सरफेस से रिफ्लेक्ट होके नीचे की ओर पड़ रही है, जिसके कारण जो नीचे का हाफ आपको दिख रहा होगा वहाँ पे कुछ रिफ्लेक्टेड लाइट की वजह से कुछ वाइट वाइट आपको वहाँ पे लाइट वैल्यूज़ नज़र आ रही होगी। सो, यहाँ पे भी आप ये हाफ वे है और इसके नीचे आपकी डार्क शेडोज़ बनेगी और इसके ऊपर आपकी लाइट टोन्स रहेगी। और जो भी शेप था वो मैंने आपको step by step बताया है कि किस तरह से आप बना सकते हो। और ये हमारा जो शेप है वो हो चुका है पूरा फिनिश। सो, अब मैं इसे शेड करने के लिए यूज़ करूँगा सेम लास्ट टाइम वाली पेंसिल, स्टेडलर की ई ई पेंसिल। आपके पास जो भी पेंसिल हो आप यूज़ कर सकते हो, आपको सिर्फ डार्क और लाइट शेड सप्लाई करनी है। अगर आपके पास एक पेंसिल हो तो आप एक पेंसिल से भी प्रेशर को एडजस्ट करके डार्क और लाइट वैल्यूज़ को अप्लाई कर सकते हो। और अगर आपके पास एक्स्ट्रा भी पेंसिल्स हो, डार्क लाइट डिफरेंट ग्रेड्स की हो, तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। डार्क के लिए डार्क ग्रेड्स, मिड के लिए फोर बी वगैरह, और लाइट के लिए बिल्कुल लाइट एच बी या फिर टू एच वगैरह यूज़ कर सकते हो।
सो इस तरह से आपको कुछ स्ट्रोक अप्लाई करनी है। सो फ़िलहाल मैं जो शेड कर रहा हूँ वो लोअर पार्ट है और लोअर पार्ट में आप देख सकते हो जो शेडोज़ है वो आपको नज़र आ रही होगी और कुछ नीचे के पार्ट में आपको रिफ्लेक्टेड लाइट की वजह से वहाँ पे लाइट भी नज़र आ रही होगी। राइट साइड में आप देख सकते हो वहाँ पे थोड़ी सी लाइट है डार्क वाले एरिया के नीचे जहाँ पे अभी मैं वर्क कर रहा हूँ। सो इसलिए उस एरिया के लिए मैं ज़रा हल्की सी लाइट वहाँ पे छोड़ दूँगा। सो ये पहली बेस लेयर थी और इसके ऊपर काफ़ी सारी लेयर्स अभी मैं अप्लाई करूँगा क्योंकि जो पेपर का टेक्सचर है उसे आपको पहले कवर अप करना है, नहीं तो वो जो वाइट वाइट टेक्सचर आपको नज़र आ रहा है वो दिखता रहेगा। सो ये फर्स्ट लेयर थी बेसिक। सो जब तक आपकी जो पूरी ड्राइंग है उसमें जो पूरी लेयर्स आप ज़्यादा नहीं ऐड करोगे तो तब तक आपका जो स्केच है वो पूरा अच्छी तरह से फिनिश्ड नहीं लगेगा। और इस तरह से मैंने इसके ऊपर जो शेड्स है वो अप्लाई की है। सेम यही एक पेंसिल को यूज़ करके जो भी डार्कर वैल्यूज़ है उसे अचीव किया है। और इस तरह से करते करते मैं पूरी जो स्केच आपको नज़र आ रहा है उसे कवर अप करूँगा। और ये है डार्कर रीजन। सो यहाँ पे मैं काफ़ी ज़्यादा लेयर्स ऐड कर रहा हूँ और प्रेशर के साथ वर्क कर रहा हूँ। और ऊपर का जो एरिया है वो थोड़ा लाइट है, सो वहाँ पे हम लाइट प्रेशर के साथ वर्क करेंगे और लाइट ग्रेड की पेंसिल यूज़ करेंगे अगर हम डिफरेंट डिफरेंट ग्रेड्स यूज़ कर रहे हैं। सो ये सिंपल सी कुछ रूल्स है जो कि आप फॉलो करोगे तो आप काफ़ी अच्छा रियलिस्टिक ड्रॉ कर सकते हो। मेन जो चीज़ें होती है वो होती है टोन्स, आपकी लाइट वैल्यूज़, डार्क वैल्यूज़ और हाइलाइट्स। सो इन चीज़ों का अगर आप प्रॉपर तरीके से यूज़ करते हो ऑब्ज़र्व करने के बाद तो आप काफ़ी हद तक रियलिस्टिक ड्रॉ कर सकते हो। और अभी आप देख सकते हो जो ऊपर का एरिया है, जो ऊपर की आउटलाइंस है वहाँ पे मैं शेडिंग कर रहा हूँ और ऑब्ज़र्व किया मैंने कि बीच का एरिया काफ़ी डार्क है क्योंकि वहाँ पे शेडोज़ क्रिएट हो रही है। सो उसके अकॉर्डिंग वहाँ पे मैंने डार्क कर दिया है बिल्कुल। और उसके बाद और एक बात, आपको जो पेंसिल है बिल्कुल शार्प करके यूज़ करनी है और जहाँ आपकी हाईलाइट वाला एरिया है वहाँ पे आपको थोड़ा सा स्पेस हाइलाइट्स के लिए लीव कर देना है। तो इस तरह से हाइलाइट्स में, लाइट टोन्स में, डार्क टोन्स में, सब में अगर आप वेरिएशन दिखाओगे तो आपका जो स्केच है वो काफ़ी रियलिस्टिक लगेगा। सो जो भी साथ के साथ टिप्स है वो मैं आपको बता रहा हूँ, इसलिए वीडियो को आप पूरा वॉच किया करें क्योंकि आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। क्योंकि वीडियो को मैं वॉइस ओवर करता हूँ और बीच में जो भी टिप्स होती हैं, जो मेरा एक्सपीरियंस होता है वो मैं शेयर करता हूँ आप लोगों के साथ। सो इस तरह से मैंने काफ़ी सारी जो लेयर्स है वो ऐड की इसके ऊपर। और यहाँ पे मैं किसी तरह की भी अभी ब्लेंडिंग नहीं करूँगा, जो भी मैं ब्लेंडिंग करूँगा पूरी वैल्यूज़ को पहले अप्लाई कर लूँगा, उसके बाद ब्लेंडिंग करूँगा। क्योंकि अगर आप ब्लेंड अप्लाई करोगे वैल्यू फिर ब्लेंड करोगे तो वो जो आपने अप्लाई किया होगा वो ख़त्म हो जाएगा। सो इसलिए आप पूरा पहले इस तरह की वर्क्स के लिए पूरी तरह से पहले जो आपकी स्ट्रोक्स है, जो वैल्यूज़ है, जिस तरह की डार्कनेस लाइट आपको चाहिए वो पहले अप्लाई कर लें। और लास्ट में बिल्कुल जेंटल से सॉफ्ट प्रेशर के साथ अगर आप ब्रश यूज़ करना चाहो स्मूथ करने के लिए चीज़ों को, क्योंकि यहाँ पे ग्रेन्स जो विजिबल हो रहे हैं उनमें जो अब्जॉर्ब करना चाहते हो अगर आप ग्रेफाइट, तो आप थोड़ा बहुत हल्का सा लाइट प्रेशर के साथ वहाँ पे ब्रशअप करके उसे सही कर सकते हो, ब्लेंड कर सकते हो और आपको जो रिज़ल्ट है वो भी काफ़ी अच्छा मिलेगा।
सो, अभी तक आपने देखा कि किस तरह से मैंने जो शेड किया है, लेयर्स अप्लाई की है। ऊपर का एरिया जो लाइट था वहाँ लाइट प्रेशर के साथ अप्लाई की स्ट्रोक्स, नीचे का जो हाफ वे से नीचे वाला था वहाँ पे कोर शेडो जिसे हम कहते हैं, हाफ वे से नीचे कोर शेडो हमारी होती है। सो कोर शेडो पे बिल्कुल डार्क है। कोर शेडो के नीचे थोड़ा सा जहाँ पे अभी मैं वर्क कर रहा हूँ वहाँ पे कुछ रिफ्लेक्टेड लाइट पड़ रही है जो कि सरफेस से अट्रैक्ट होकर वहाँ पड़ रही है। सो वो इसलिए वहाँ पे थोड़ा लाइट है। सो ये सारी चीज़ें भी आपको टर्म्स का पता होना चाहिए कि कोर शेडो क्या होती है, कास्ट शेडो क्या होती है। सो कास्ट शेडो वो है जहाँ पे मैं अभी वर्क कर रहा हूँ, लाइक हमारी जो परछाई होती है वो कास्ट शेडो होती है। और हाइलाइट्स क्या होती है, जहाँ जिस भी एरिया पे आपकी जो लाइट है वो डायरेक्टली फॉल हो वो एरिया में सबसे ज़्यादा ब्राइटनेस आपको नज़र आएगी, एक्सपोजर नज़र आएगा। जैसे कि आपको यहाँ पे एक टॉप में दिख रहा होगा, बिल्कुल वहाँ पे लाइट रखा है मैंने, हाईलाइट है वो बिल्कुल वो एरिया। सो वो हाईलाइट है आपका, वहाँ पे डायरेक्ट जो लाइट फॉल हो रही है। सो जिस भी एरिया पे हमारी डायरेक्ट लाइट फॉल होती है उसे हम हाईलाइट कहते हैं। उसके नीचे जो हमारी कोर शेडो जो होती है वो मिड एरिया से जो नीचे होती है वो कोर शेडो होती है। और जो हमारी सबसे नीचे शेडो बनती है बिल्कुल डार्क, उसे हम कास्ट शेडो कहते हैं। और इसके अलावा जो मिड टोन्स होती है, लाइट वैल्यूज़ होती है, वो आप ऑब्जर्व कर सकते हो। जो हाईलाइट के आसपास का रीजन होता है वो लाइट एरिया होता है। सो ये सारी कुछ टर्म्स भी आप यूज़ कर सकते हो। और मैंने आपको काफ़ी पहले कहा था कि आप स्फेयर स्टडी करें। सो ये सिंपल उसी से रिलेटेड वर्क है। अगर आपको स्फेयर स्टडी का पता होगा कि अगर ऊपर से लाइट आ रही है तो किस तरह से जो लाइट शेडोज़ प्ले करती है, सो सेम उसी का ये एप्लीकेशन है जो कि हम ड्रॉ कर रहे हैं और उसी का यूज़ हो रहा है यहाँ पे। सो इसलिए वो सारी चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए वो सब। सो इसलिए आप स्फेयर स्टडी स्टडी ज़रूर करें, स्फेयर की स्टडी। और यहाँ पे आपने देखा कि मैंने पूरा फिनिश कर लिया है। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको ब्लेंड करके दिखाऊंगा। ब्लेंड भी बिल्कुल ज़्यादा ब्लेंड नहीं करूँगा, बिल्कुल लाइट प्रेशर के साथ, जिससे होगा क्या कि जो वहाँ पे थोड़े बहुत ग्रेफाइट हैं या चारकोल है वो पार्टिकल्स अब्जॉर्ब हो जाएंगे उस टेक्सचर के अंदर। और टेक्सचर के अंदर जब वो अब्जॉर्ब हो जाएंगे तो आपको जो बिल्कुल स्मूथ फिनिश है वो दिखेगी और जो वाइट सरफेस नज़र आ रहा है आपको पेपर का वो कवर अप हो जाएगा। तो इसलिए ये लास्ट में मैं एज अ फिनिशिंग यूज़ कर रहा हूँ, जिससे हमारा जो रिज़ल्ट है वो और भी रियलिस्टिक लगेगा आपको। और आपको बहुत ज़्यादा अगर आप एक्सेसिव ब्लेंडिंग कर दोगे तो आपकी जो पूरी वैल्यूज़ है वो फिनिश हो जाएंगी, सारा एक जैसा हो जाएगा प्लेन। तो इसलिए आपको वेरिएशन रखना है, जहाँ डार्क है वहाँ डार्क लगना चाहिए, जहाँ लाइट है वहाँ लाइट रहना चाहिए, जहाँ हाईलाइट है इवन वहाँ हाईलाइट्स नज़र आनी चाहिए प्रॉपर। सो इस तरह से मैंने जो हल्का सा ब्रशअप किया उससे आप देख सकते हो जो ग्रेन्स है वो ऑब्जॉर्ब हो गया है उसमें जो चारकोल, और अब आपको काफ़ी फिनिश्ड लग रहा होगा ये आर्ट वर्क। और अब इसके बाद भी ऐसा नहीं कि आप यहीं पे से लीव कर दो, इसके बाद भी आपको ऑब्जर्व करना है। और एक बात, सपोज़ आप इसे ड्रॉ कर रहे हो तो आपको छोटी-छोटी चीज़ों को ऑब्जर्व करना पड़ेगा, क्योंकि आप छोटी-छोटी चीज़ों को अगर स्किप करते जाओगे तो वो फिर फील नहीं आ पाएगा बिल्कुल रियलिस्टिक वाला। सो आपको छोटी-छोटी चीज़ें ऑब्जर्व करनी है, लाइक कहाँ हाईलाइट्स है, हाईलाइट्स के अलावा जो उसका टेक्सचर है वो किस तरह का है। लाइक आपने जो अनार देखा होगा उसका टेक्सचर किस तरह का होता है, सरफेस हार्ड होता है, थोड़ा सा उबड़ खाबड़ जैसा भी होता है, बिल्कुल राउंड नहीं होता है। सो वो सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, आपको ऑब्जर्व करनी है काफ़ी केयरफुली। और सबसे मेन है ऑब्जर्वेशन, मैं हर बार आपको कह रहा हूँ, जो इंसान सही तरीके से ऑब्जर्व करेगा उसकी आर्ट वर्क बिल्कुल सही बनेगी, और जो ऑब्जर्व नहीं कर पाएगा अच्छे तरीके से वो सही से नहीं बना पाएंगे। सो इसलिए ऑब्जर्व करना आपको सबसे पहले सीखना है, आइज़ को ट्रेन करना है। और आपने देखा इतना ड्रॉ करने के बाद मैंने जो हाईलाइट्स है उसके लिए मैं नीडेड इरेजर यूज़ कर रहा हूँ, और जो भी फिनिशिंग है थोड़ी बहुत कहीं पे हाईलाइट्स है वो रिक्वायर्ड है वो अप्लाई कर रहा हूँ। सो इस तरह से मैंने ये आर्ट वर्क ड्रॉ किया, और इसे ड्रॉ करने में मुझे अराउंड वन आवर, वन आवर लगा होगा, और वन आवर में ही मैंने ये पूरा फिनिश किया है। सो काफ़ी अच्छा रिजल्ट है, आप देख सकते हो। आप भी ज़रूर ट्राई करें अगर आपको ट्राई करना हो, क्योंकि इससे आपकी काफ़ी इंप्रूवमेंट होगी, ऑब्जर्वेशन इंप्रूव होगी, शेडिंग इंप्रूव होगी, आपको वैल्यूज़ का पता चलेगा और ये सारी आपको बेनिफिट्स होंगे। और यहाँ मैंने जैसा कि आपको कहा कि आपको टेक्सचर ज़रूर देखना है, सो वहाँ रेफरेंस में आपको कुछ वाइट वाइट स्पॉट्स नज़र आ रहे थे, सो उसके लिए मैंने ये इरेज़र यूज़ की, इलेक्ट्रिक इरेज़र। आप मोनो इरेज़र भी यूज़ कर सकते हो, जैसे कि मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ। सो ये सारे टूल्स भी हमें सिर्फ वही कंडीशंस में यूज़ करने चाहिए जहाँ पे रिक्वायर्ड हो। और थोड़ा सा मैंने stump से यूज़ किया क्योंकि बहुत ज़्यादा वाइट हो गया था वो डॉट्स। सो इस तरह से मैंने कवर अप किया। बाकी आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे सेंड करें Instagram वगैरह में, मैं ज़रूर शेयर करूँगा उसे स्टोरी पे। और जो रेफरेंस है उसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। सो यही था इस वर्क में। अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ऐसी और वीडियोस मैं अपलोड करूँगा, इसलिए चैनल को subscribe करना ना भूलें। सो चैनल को भी subscribe कर ले। So thanks for watching.